सात चरणों का मतदान खत्म हुआ और इसी के साथ लोकसभा चुनाव भी समाप्त हो गया। और जैसे ही सातवें चरण का मतदान संपन्न हुआ उसके बाद EXIT Poll आए और EXIT Poll में NDA 400 सीट पार जा रही है। 4 जून को नतीजे में क्या तब्दील होंगे ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जैसे ही EXIT Poll आए उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट किया है और जमकर दहाड़े हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने EXIT Poll के तुरंत बाद INDIA गठबंधन पर जोरदार हमला बोला है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन को उन्होंने धन्यवाद कहा है, अपने कार्यकर्ताओं का धन्यवाद कहा है। वहीं प्रधा-, वहीं योगी आदित्यनाथ ने भी एक ट्वीट किया, आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से दोनों बड़े नेताओं ने बीजेपी के EXIT Poll के बाद, अ, ये बयान दिया। सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो लगातार ट्वीट किए हैं वो आपको दिखाते हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने ट्वीट के जरिए INDIA गठबंधन पर हमला बोल रहे हैं और ये पहला ट्वीट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जिसमें वो INDIA गठबंधन पर हमला बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि, अ, ये सब, अ, अपॉर्चुनिस्ट हैं और पूरा दम लगा दिया था इन्होंने, कम्युनल, करप्ट, कास्टिस्ट हैं और हर तरीके से ये चुनाव जीतना चाहते थे और ये वंशवाद की, अ, जो राजनीति है उसी को आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से politics and been rejected by the people इनके, वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिक्र किया कि इनके सब तिकड़म जो इन्होंने लगाया लोगों ने उसे रिजेक्ट कर दिया है और अब INDIA गठबंधन जो कि डायनेस्टी वाली राजनीति करती है उन पर लोगों का विश्वास नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगले ट्वीट में क्या कुछ कहा है वो भी आपको दिखाते हैं। और इसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को धन्यवाद कहा है और कहा है कि आपने जिस तरीके से एफर्ट लगाया, जिस तरीके से चुनाव करवाया, उसके लिए आप सबकी तारीफ बनती है और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को आपने यहां पर इंस्पायर किया है। और इसके साथ ही उन्होंने सभी लोगों का धन्यवाद भी किया है जो कि वोट डालने पहुंचे। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अगला ट्वीट भी आपको दिखाते हैं जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी NDA के कार्यकर्ताओं का धन्यवाद कर रहे हैं और वो ट्वीट में लिखते हैं, I would like to applaud each and every NDA कार्यकर्ता across the length and the breadth of India, often braving intense heat. I compliment them for meticulously ex-, ex-, explaining our development agenda to the people and motivating them to come out and vote. Our कार्यकर्ताज are our greatest interest strength. उन्होंने जिक्र किया है कि इस गर्मी में जिस तरीके से आप लोगों ने, अ, बहुत मेहनत की, आप लोगों ने लोगों तक पहुंच बना, अ, प-, अपनी बनाई और लोगों को प्रेरित किया वोट डालने के लिए, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद बनता है। और आपको ट्वीट दिखाता हूं कि किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने आखिरी ट्वीट में सभी का, इस देश के सभी वोटरों का धन्यवाद करते हैं और सभी को अप्रिसिएट करते हैं। और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के EXIT Poll के तुरंत बाद के चार चार ट्वीट रहे। सात पचपन पर, आठ बजे, सात छप्पन पर लगातार ट्वीट उन्होंने किया है। EXIT Poll साढ़े छह, छह बजे से आना शुरू हो गए थे और EXIT Poll में NDA 400 पार जा रही है। अब दिखाते हैं ट्वीट उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ का, जिन्होंने इस चुनाव में बहुत मेहनत की है। अ, उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ लिखते हैं, लोकसभा चुनाव 2024 को निष्पक्ष, पारदर्शी एवं शांतिपूर्वक संपन्न कराने के लिए भारतीय चुनाव आयोग, स्थानीय प्रशासन और सुरक्षा बलों को हार्दिक बधाई। लोकतंत्र के महायज्ञ में अपने अमूल्य मत की आहुति देने वाले प्रत्येक सम्मानित मतदाता का अभिनंदन। पूर्ण विश्वास है कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नेतृत्व और भाजपा तथा NDA के कर्मठ कार्यकर्ताओं के परिश्रम एवं जनता जनार्दन के आशीर्वाद से बीजेपी NDA गठबंधन अभूतपूर्व विजय प्राप्त करने जा रहा है। भारत माता की जय। तो ये ट्वीट है उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ का और इस चुनाव में योगी आदित्यनाथ ने 200 से ज्यादा रैलियां की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 200 से ज्यादा रैलियां की और योगी आदित्यनाथ एक वाहिद ऐसे नेता हैं बीजेपी के जो कि हर जगह हर राज्य में स्टार प्रचारक बीजेपी के थे और उन्होंने जहां जहां रैलियां की हैं EXIT Poll में वहां पर बीजेपी के कैंडिडेट जीतते हुए नजर आ रहे हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अपने ट्वीट में इसी का जिक्र किया है, NDA कार्यकर्ताओं ने जिस तरीके से मेहनत की है, लेकिन pm modi ने INDIA गठबंधन को खूब खरी खोटी सुना दी है EXIT Poll के बाद ही। फिलहाल अब EXIT Poll कितने तब्दील होंगे नतीजों में 4 जून को देखना होगा, लेकिन अभी जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने EXIT Poll के बाद यह बयान दिया है, ट्वीट किया, उस पर आपकी राय क्या है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और आपको क्या लगता है, क्या EXIT Poll के नतीजे सही साबित होंगे 4 जून को? आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताइएगा और बने रहेगा NMF News पर।